हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए अपना जो मैच रहेगा किस किस के बीच में, ECS T10 का अपने लिए जो सेकंड मैच रहने वाला है colon CC versus bear boosters के बीच में। अब क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड सारी चीज़ें रहती हैं। कोलन सीसी आपने फिर भी देखा होगा भाई इनको खेलते हुए, आपको क्या कुछ प्लेयर है, बट स्टिल कुछ डिफरेंशियल प्लेयर्स निकल कर आते हैं। और बेयर बूस्टर्स में से कौन से प्लेयर निकल कर आएंगे जो आज के लिए चमकते हुए दिखेंगे, बट लोगों ने ले ही नहीं रखे। ठीक है, तो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, वीडियो को आखिर तक देखोगे तो सारी चीज़ें आपको पता चलने वाली हैं। एंड आखिर तक देखना और साथ साथ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो, क्योंकि कल से एशिया कप के मैचेस जो है ज़बरदस्त शुरू हो रहे हैं। साथ ही साथ साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, सब बड़ी टीम्स के मैचेस जो है शुरू होने वाला है। और आपको पता है टी ट्वेंटी ओ डी आई ज़बरदस्त जाते हैं, वो भी इंटरनेशनल मैचेस तो और ज़्यादा बढ़िया जाते हैं। तो सब्सक्राइब करके रखो और साथ साथ Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिवअवेज है, सब चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिलेगी, तो बिल्कुल भी मिस नहीं करनी, ठीक है। फटाफट से जाके ज्वाइन कर लेना। फर्स्ट कमेंट में भी है लिंक डिस्क्रिप्शन में, कहीं से भी जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी बात करें मैच की अभी वाले की, तो colon CC versus bear boosters के बीच में जो मैच रहने वाला है 4:45 रहेगी इस मैच की हेडलाइन। बेयर वेडिंगन क्रिकेट ग्राउंड में ही ये मैच जो होने वाला है, सब मैचेस यहीं पर हो रहे हैं। और अगर मैं कल के मैचेस की बात करूँ, आ, क्योंकि मैं ये वीडियो क्या है कि आज वाले मैचेस होने से पहले बना रहा हूँ, तो आप ना एक काम करना, जब आप ये वीडियो देखो तब तक एक दो मैचेस हो चुके होंगे, तो उनके स्कोर कार्ड पर बस एक बार नज़र डाल लेना, ज़्यादा दूर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, फैंटेसी ऐप्स में भी आजकल मिल जाते हैं। बाकी अगर कल की बात करें तो भाई 146, 137 एक कहीं ना कहीं ठीक ठाक स्कोर रहा था, 90 बने थे। बट एक ये चीज़ है कि यहाँ पर अगर 145, 150 बन जाते तो वो चेज़ नहीं हो पाते, ठीक है, बहुत मुश्किल हो जाती है। विकेट भी देखोगे तो दोनों में ना नौ नौ विकेट्स गिर गए थे यहाँ पर। इवन नब्बे चेज़ करने में भी पाँच विकेट गवा दिए थे चेज़ करने वाली टीम ने। पेसर्स के सबसे ज़्यादा विकेट थे 31 और स्पिनर्स को मात्र यहाँ पर सिर्फ दो ही विकेट मिले थे, वो भी इस एक मैच में, अगले वाले में तो वो भी नहीं मिले। बाकी बात करें देखो अब कोलन सीसी की तरफ से उनकी Playing11 क्या कुछ उनकी तरफ से प्लेयर्स निकल कर आते हैं, तो द्वारका शेखर है, उसके बाद में ध्रुव पटेल आपको देखने को मिल जाते हैं, इरफान, इन दोनों में से देखो अगर किसी को रखना हो तो रख लेना, वरना I don't think उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बनते हैं। अगर इनसे बेहतर ऑप्शन मिले तो ज़रूरी नहीं आप इनके साथ में जाओ। बाकी यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर जरूर निकल कर आते हैं कोलन की तरफ से, जैसे इरफान अहमद है, right hand batter, right arm medium है, बीस मैच में थ्री सिक्सटी सेवन रन, बीस का एवरेज है। वहीं पर शफीउल्ला निकल कर आते हैं, right hand batter, right arm medium डालते हैं भी, अट्ठाईस मैच में थ्री फोर्टी थ्री रन है, बीस का एवरेज, बारह विकेट निकाल रखे हैं सत्रह इनिंग में, तो एज एन ऑलवेज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं, as a C V C option भी आपके लिए बनने वाले हैं। उसके बाद में यहाँ से ससान का सनका रहेंगे, सत्रह मैच में दो सौ इकतीस रन, साढ़े सोलह का एवरेज है और यहाँ से सात विकेट भी इन्होंने निकाले हुए, तो कहीं ना कहीं एज एन ऑलराउंडर शनका भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। उसके बाद में यहाँ से मोहम्मद तैयब, अब ये वो प्लेयर है जो आपके लिए ऐसा डिफरेंशियल हो सकता है इस टीम से, ठीक है। इस मैच में आठ मैच में फिफ्टी नाइन रन, आठ का एवरेज है और साथ ही साथ तेरह विकेट। अब मैं आपको एक और चीज़ यहाँ से इस टीम के रिलेटेड डिस्क्लेमर दे दूँ कि इनका मैच ना पहले एक हो चुका होगा, इस फोर फोर्टी फाइव के मैच से पहले इनका एक मैच हो चुका होगा, तो वहाँ पर उस मैच में आपको ना बैटिंग ऑर्डर पता चल जाएगा कहाँ पर ये बैटिंग करने वाले कहाँ पर नहीं, तैयब का, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर मेरे को नहीं लगता ये भाई पाँचवें छठे पर आने वाले हैं, तो इस वजह से। और इस टीम का ये पहला मैच है तो बैटिंग ऑर्डर प्रोडिक्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, आ, तो इनका मैच एक पहले भी होने वाला है तो उसमें देख लेना क्या बैटिंग ऑर्डर है क्या नहीं। बाकी उसका बाद में यहाँ से मानव पनवार है, कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है, बॉलिंग भी सिर्फ एक मैच में ग्यारह मैच में वन फोर्टी थ्री रन है और यहाँ से सिर्फ पंद्रह का एवरेज देखने को मिलता है। उसके बाद में यहाँ से अक्षय धनी, ये काफ़ी अच्छे बॉलर है, नौ मैच में फोर्टीन विकेट्स इन्होंने निकाल रखे हैं, कभी कभार बैटिंग भी कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ संदीप रविशंकर आते हैं, ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट के साथ में, लेफ्ट आर्म स्पिन। शेरजाद शरीफ है, शरीफुल्ला है, राइट आर्म मीडियम, बारह मैच में इन्होंने नौ विकेट निकाले हुए हैं। और फिर आपको अप्पू मुरली देखने को मिलते हैं नौ मैच में आठ विकेट के साथ में। तो ये है देखो कोलन सीसी की तरफ से जो एक Playing11 एंड सब चीज़ें निकल कर आती है। अब इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बहुत भाई ऑब्वियस निकल कर आते हैं इस मैच से। इरफान अहमद, शफीउल्लाह है, शनाका रहते हैं, तैयब आपके लिए पास में काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं। आपके पास में यहाँ से अक्षय धनी आ जाते हैं जो काफ़ी ठीक है। उसके बाद में यहाँ से शरीफुल्ला, शंकर और उसके बाद में अप्पू मुरली, चारों ही बॉलर्स इंपॉर्टेंट है, बट चारों को इस मैच में नहीं ले पाओगे क्योंकि दूसरी टीम भी काफ़ी अच्छी है, उनके प्लेयर्स लेने पड़ेंगे। तो इन चार में से आप एटलीस्ट दो के साथ में जा सकते हो। अब स्पिन को विकेट नहीं मिलते हैं तो रविशंकर को आप यहाँ से एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आपके लिए एक तो क्या बोलते हैं अक्षय धनी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, शरीफुल्ला या अप्पू मुरली में से किसी एक के साथ में जा सकते हो। बाकी अगर बात की जाए इनके रिसेंट फॉर्म की तो स्क्रीनशॉट अगर आपको इसका लेना हो तो मैं बोलूँगा ले लेना, ठीक है। प्लेयर्स के स्टैट्स भाई हो सकता है याद ना रहे तो बाद में आप ताकि देख पाओ। वहीं पर अगर हम इनके रिसेंट फॉर्म की बात करें तो भाई क्या क्या निकल कर आता है। द्वारका सेकर है, दो इनिंग इन्होंने ठीक खेल रखे, बाईस पंद्रह। ध्रुव पटेल की बात करें तीन में से एक मैच इन्होंने भी अच्छा खेला है। इरफान अहमद पिछले साल जो दो हज़ार बाईस में मैचेस खेले थे उनके लास्ट कुछ मैचेस में उन्होंने बॉलिंग नहीं कराई थी, सिक्सटी वन की एक इनिंग थी, बाकी चार अट्ठारह सत्रह और छः है। उसके बाद में शफीउल्ला चार बयालीस उनचास सात इधर से है, बाकी शफीउल्ला इस बार बॉलिंग कराने वाले हैं। और ये रिसेंट फॉर्म जो है दो हज़ार बाईस का है, ठीक है। जो लोग पहली बार देख रहे हैं ये वाला लाइक इससे पहले इन्होंने इस टीम का एक भी मैच का वीडियो देखा नहीं है तो आपको बता दूं कि दो हज़ार बाईस का रिसेंट फॉर्म है तो बहुत ज़्यादा सीरियस लेने वाली ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में यहाँ से मोहम्मद तैयब का रिसेंट फॉर्म अवेलेबल है नहीं। मानव पनवार की बात की जाए कुछ खास इन्होंने किया नहीं है, जैसे इनके रन भी आपने देखे थे सिर्फ पंद्रह का ही एवरेज था। उसके बाद में अक्षय धनी भाई विकेट निकाले तो बढ़िया निकाले, नहीं तो फिर विकेट लेस। उसके बाद में यहाँ से रविशंकर देखने को मिलते हैं, इन्होंने भी एक एक दो दो विकेट निकाल रखे हैं बीच में। शरीफुल्ला की बात की जाए पिछले पाँच में तीन मैच में एक एक विकेट है, दो में ये विकेटलेस गए हैं। और उसके बाद में मुरली आते हैं, इन्होंने तीन मैच में बॉलिंग कराई है, दो एक और तीन विकेट इनके तरफ से देखने को आपको मिल जाते हैं। तो ये तो हो गए जल्दी से कोलन सीसी की बात। अब बात करते हैं बेयर बूस्टर्स की, इधर से भाई कौन से प्लेयर्स है और क्या निकल कर आते हैं अपने डिफरेंशियल। तो इनका बैटिंग ऑर्डर भाई कंफर्म नहीं है, ठीक है, आ, तो ये ध्यान रखना, इनका बैटिंग ऑर्डर का कोई भरोसा नहीं, किधर खिलाते किधर नहीं, पहला मैच है इस वजह से। इसके बाद तो फिर क्या है कि बैटिंग ऑर्डर तो कहीं ना कहीं कंफर्म हो जाता है।
तो Playing11 आएगी तब देख लेना इनका क्या बैटिंग ऑर्डर, वहाँ पर आपको पता चल जाएगा। इसके लिए चैनल ज्वाइन करना ज़रूरी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक कर लेना वहाँ से। बाकी यहाँ से राजा कुला सिंघम रहेंगे, right hand batter right arm है, बीस मैच में तीन सौ छत्तीस रन है, थर्टी थ्री का एवरेज है और साथ साथ इन्होंने पार्ट टाइम बॉलिंग करते वक्त छः विकेट भी निकाल रखे। तकरीबन बीस में से इन्होंने बारह मैचेस में, बारह तेरह मैचेस में बॉलिंग कराई है। अब उतने ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है विकेट्स लेने में, बट कहीं ना कहीं वो बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों चीज़ों से आपको ठीक पॉइंट्स दे सकते हैं। तो एक तो ये डिफरेंशियल सॉरी एक तो ये इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए बनता है। अशोक हार्दिक आते हैं, तीन मैच में फोर्टी सिक्स रन है, साथ साथ दो विकेट भी इन्होंने निकाले हुए हैं। राइट आर्म मीडियम डालते हैं। ए वसीकरण देखने को मिलते हैं, थर्टी सेवन मैच में फाइव थर्टी नाइन रन है, जो कि मैं टी टेन के लिहाज से, वो भी ECS T10 के लिहाज से तो सही मान सकते हो। और साथ साथ इन्होंने सत्रह इनिंग में आठ विकेट भी निकाले हुए हैं। वहीं परीक थरन पकी थरन प्रावा की तरफ से बात की जाए, बीस मैच में रन तो उतने नहीं है, बट विकेट कहीं ना कहीं डिसेंट है। बीस मैच में सोलह विकेट है इनके नाम। Right hand batter right arm medium जो बॉलिंग करते हैं। उसके बाद में आपको शकेश कांत इंद्रन देखने को मिल जाते हैं, left hand batter left arm spin है, चौदह मैच में वन सिक्सटी एट रन है। एवरेज हालांकि उतना ज़्यादा कुछ खास नहीं है, या फोर्टीन इनिंग में वन सिक्सटी एट रन बहुत खास नहीं है, फिफ्टीन पॉइंट टू सेवन का एवरेज। उसके बाद में संजीवन विघ्नेश रहते हैं, सात मैच में आठ विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं, right hand batter right arm medium. कभी कभार अगर बैटिंग आ जाती है तो रन बनाने के चांस इनके ज़रूर रहते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ से जननथरन जनार्थनम इधर से मनी देखने को मिलते हैं, उन्नीस मैच में बाईस रन है सिर्फ, मतलब यकीन ही नहीं होता यार इतने ज़्यादा रन कैसे बने इस प्लेयर ने। उसके बाद में यहाँ से आपको अरिधरन थिवाकरन देखने को मिल जाते हैं, सब अजीब नाम है। नौ मैच में अस्सी रन है, साथ ही साथ बारह विकेट इन्होंने निकाला, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट आप बोल सकते हो इनको। विकेट इनके काफ़ी सही है। उसके बाद में जीगन दिनुशन देखने को मिलते हैं, चार मैच खेले हैं, ना बैटिंग किया ना बॉलिंग किया, कुछ नहीं किया इस प्लेयर ने। उसके बाद में यहाँ से गोपीनाथ नवरथिनम आते हैं, चार मैच में चार विकेट के साथ में, ये भी स्पिन डालते हैं, लेफ्ट हैंड बैटर है, राइट आर्म स्पिन डालते हैं। और फिर आपको महेंद्रन देखने को मिलते हैं, बीस मैच में एक सौ अट्ठाईस रन और साथ ही साथ आठ विकेट के साथ में, एज एन ऑलराउंडर आपके लिए रहते हैं, बॉलिंग कराने वाले हैं आज के लिए, तो ध्यान रखना। बाकी ये है बेयर बूस्टर्स की तरफ से देखो Playing11, स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लेना यहाँ से। बाकी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात की जाए तो बड़े इजीली निकल कर आते हैं। एक तो राजाकुल सिंघम रहते हैं इधर से, एक वसीकरण आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अशोक हार्दिक अगर लेना चाहो तो बिल्कुल आप ले सकते हो। उसके बाद में पकिथरन प्राभा आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। देन अगर नेक्स्ट निकल कर आते हैं विघ्नेश, आप यहाँ से पिक कर सकते हो, आप यहाँ से थिवाकरण को लेकर चल सकते हो, इवन यहाँ से नवरथिनम एंड महेंद्रन आपके पास में पिक बन जाते हैं। तो ये है बेयर बूस्टर्स की तरफ से। अब अगर इन दोनों टीम में जीतने की बात की जाए तो भाई कोई भी जीत सकता है, कहीं ना कहीं दोनों टीम ही काफ़ी अच्छी यहाँ से रही है। वहीं अगर इनके हम रिसेंट फॉर्म की बात करें तो ये भी रिसेंट फॉर्म आपको दो हज़ार बाईस का ही देखने को मिलता है।
पिछले कुछ मैचेस में उनतालीस, चौबीस, इकतालीस, मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो बैटिंग तो अच्छी किया राजाकुल सिंघम ने। उसके बाद में अशोक हार्दिक बॉलिंग हर मैच में है, बट दो मैच में विकेट है, एक में नहीं है, बट रन भी उन्हीं दोनों मैचेस में इनके ठीक ठाक। वशीकरण फ्लॉप रहे हैं कहीं ना कहीं बैटिंग से, और उन्होंने पिछले साल के लास्ट कुछ मैचेस में बॉलिंग भी नहीं कराई थी। उसके बाद में प्राभा है, देखा जाए तो भाई हर मैच में बॉलिंग की है और विकेट भी कहीं ना कहीं पाँच में से तीन मैच में तो देखने को मिल ही जाते हैं। इंद्रन की बात की जाए 52, 24, 20 मतलब रन बनाए हैं तो भाई अच्छे बनाए, बाकी एक बार जीरो पर भी आउट हुआ है। उसके बाद में विघ्नेश की तरफ देखा जाए पिछले पाँच में तीन मैच में बॉलिंग की है, कुल मिलाकर पाँच विकेट निकाले। उसके बाद में मनी ने एक ही मैच खेला है जिसमें चार बनाए थे। थिवाकरन की तरफ से अगर देखा जाए तो भाई इन्होंने बॉलिंग की है, बट चार मैच में से दो में विकेट है और दो में नहीं है। उसके बाद में धनुषन ने तो क्या कि बैटिंग बॉलिंग आई ही नहीं है चार मैच खेल के। उसके बाद में नवरथिनम की तरफ से देखा जाए तो भाई विकेट इनकी तरफ से भी वही है कि विकेट आए हैं तो दो दो है, वरना दो मैच में तो ये भी विकेटलेस गए हैं। और उसके बाद में आपको महेंद्रन देखने को मिलते हैं। अब देखो उतने ज़्यादा कुछ खास विकेट या रन देखने को मिलते नहीं है महेंद्रन की तरफ से, बट 90% लोगों ने इनको ले रखा है, 50% लोगों ने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना रखा है, ठीक है। यही होती है भेड़ चाल। अब अगर आपको थोड़ा सा अलग जाना हो, थोड़ा हट के जाना हो तो भाई आप इनके साथ में जा सकते हो, राजाकुल सिंघम के साथ में आप जा सकते हो अगर जाना चाहो तो, आप प्राभा के साथ में जा सकते हो। वसीकरण इस मैच में बॉलिंग कराएंगे तो अगर उनको ट्राई करना हो तो कर लेना, ठीक है। अब आ जाते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर कि क्या कुछ टीम हमने बनाई है, ठीक है। अपने अगर टीम की तरफ देखें तो यहाँ से मैंने पटेल को पिक किया हुआ है, उसके बाद मैं अहमद को पिक किया, उसके बाद वशीकरण और राजाकुल सिंघम मेरे पास में आ जाते हैं, शनका और शफीउल्लाह है, उसके बाद महेंद्रन है, अरिथरन है, एंड देन विघ्नेश हो गए हमारे पास में, प्राभा हो गए, एंड देन अक्षय धनी को मैंने पिक किया हुआ है। अब वाइस कैप्टन मैं भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, ईजिली इस वाले मैच में मैं बस थोड़ा सा सेफ गया हूँ क्योंकि महेंद्रन बॉलिंग तो कराएगा आज के लिए, ये कंफर्म है, बस कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया हुआ है, ठीक है, तो उस वजह से आप हटा सकते हो, बट बॉलिंग तो कराएगा, ये ध्यान रखना। बाकी आपके लिए as a differential vice captain जो मैंने बताया, राजाकुल सिंघम आपके पास में एक अच्छा ऑप्शन बनता है, आपके पास में प्राभा एक अच्छा ऑप्शन है एज अ वाइस कैप्टन करने के लिए अगर आप करना चाहो तो, कैप्टन शफीउल्लाह ठीक है। तो ये हो जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो, और हाँ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।